उम्र भर के लिए तू आ मेरा साथ दे दे तेरा हो चाओंगा में हाथों में हाथ दे दे हाथों में हाथ सही तू मेरे साथ सही फिर भी तेरी हाँ है बाकी थोड़ा सा प्यार हुआ है थोड़ा है बाकी थोड़ा सा प्यार हुआ है ताकि जब भी मैं वीडियो डालू तो आपको नौटिफिकेशन मिल जाए और फ्रिंट्स अगर आप लोगों से वीडियो क्रियेट नहीं हो पारी है तो मैं आप लोगों को बना कर दे सकती हूँ इसके लिए आप मैं इसे कॉंटेक्ट कर सकते हो आपको डिस्क्रिप्शन में सारी कॉंटेक्ट इंफोर्मेशन मिल जाएगी तो अभी इस वीडियो को हम लोग काइन मास्टर पर क्रियेट करेंगे तो चलिए हम लोग ए रेटिंग स्टार्ट करते हैं मैं काइन मास्टर अप्लिकेशन ओपेन कर लेती हूँ यह ओपेन हो गया है इसके बाद आपको इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर हम लोग वीडियो की रेशियो को सेलक्ट कर लेंगे तो अभी हम लोग इस वन बाइवन वाली रेशियो को ले लेते हैं इसके बद यहां से मीडिया पे क्लिक करके आपको वीडियो में जो भी पिक्चर्स को एड़ करनी है उसको आप लोग एड़ कर लेना तो यहां पर पिक्चर्स को एड़ कर लेती हूँ यहां पर हम लोग 8 पिक्चर्स को एड़ कर लेंगे इसके बाद इन सब में हम लोग start position and end position को add करेंगे तो आपको इस crop वाल आइकन पे click करना है और यहाँ पर start position को रख लेते हैं यहाँ पर end position को तो सारे में add कर लेंगे start position को and end position को इसके बाद इन सब में हम लोग transition effect को add कर लेंगे तो आपको classic transition effect में आ जानी है and इसमें zoom out वाले effect को add कर लेते हैं तो सारे में add कर लेंगे ओके एंड इसको रख लेंगे 34 seconds तक and इसके बाद इस video को export कर लेंगे export होने के बाद आपको back आ जानी है and फिर से इस plus वाले icon पर click करना है and फिर से हम लोग video के ratio को select कर लेंगे तो अभी हम लोग इस 16 by 9 वाली ratio को ले लेते हैं इसके बाद यहाँ से media पर click करके हमने जो video को अभी export किया उसको हम लोग इसमें add कर लेंगे and इसको full screen कर लेंगे okay and इसको equal रख लेते हैं and इसकी begin it को on कर लेंगे and इसके बाद इसमें blur वाली effect को add करेंगे तो effects में आ जानी है and इसमें blur वाली effect को ले लेते हैं इसको full screen कर लेंगे and settings में आके इसको 4 रख लेते है and इसको end तक रख लेंगे okay इसके बद यहाँ पर जो मैंने video project को बनाया है इसको मैं इसमें add कर लेती हूँ इसके link आपको निचे description में मिल जाएगी आप लोग इसको वहाँ से download कर लेना and इसको भी full screen कर लेंगे and इसको blend करना है तो इसको screen कर लेंगे and इस video को जिसको की हम लोगों ने media में add किया था इसको duplicate as a layer कर लेंगे okay and template video को bring to front कर लेते है and इस video को इस frame में रख लेंगे okay and इसके पर यहाँ पर यह फ्रेम है उसमें भी pictures को add कर लेनी है तो यहाँ पर मैं भी एक picture add कर के बता देती हूँ and बाकी का सारा आप लोग add कर लेजिएगा square वाले save में already crop है तो template video को bring to front कर लेते है and इस picture को इस frame में रख लेंगे यहाँ तक आ गई है and इसको यहाँ से right और left दोनों side crop कर लेंगे okay and इसको int तक रख लेते है तो इसी तरह से आपको सारे दोनों frame में pictures को add कर लेनी है and इसके बाद इसमें मैंने name वाले text को add किया था तो text वाले option पर आना है या name को लिख लेते है and इसमें भी font style को रख लेंगे and इसकी color को रख लेते है black okay and इसको यहाँ पर रख लेंगे and इसको भी end तक रख लेते है तो guys आप लोग देख सकते हो यह video create हो गई है and song इसमें already add है और अगर आप लोग song change करना चाहते हो तो यहाँ से आप लोग template वीडियो की sound को off कर ले न and इसके बाद audio में आके आप अपनी file से कोई भी song इसमें add कर सकते हो इसके बाद आपको इस share वाले icon पर क्लिक करना है and यहाँ पर आप लोग वीडियो की size को select कर सकते हो इसके बाद आप इसको export कर लोगे तो यह आपकी file में save हो जाएगी तो thank you guys for watching this video और please आप लोग जाते जाते वीडियो को like जरूर कर लो और साथ ही आप लोग channel को भी subscribe कर लो ताकि मेरी new updates की notification आप तक आसानी से पहुँच जाए और friends अगर आपने भी तक मेरी other channel को subscribe नहीं किया है तो आप लोग जाके उसको भी subscribe कर लीजे उन सबके link आपको नीचे description में मिल जाएगी तो मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care